असलाम आलेकूम और आमदुल्ह वरकातों दोस्तों आज की वीडियो तुलाइख खास होने वाला है एडसेंस एक ही आदमी का एक ही बार होगा और यहाँ पर देख सकते हो आइडेंटिटी बेरिफिकेशन मेरा कंप्लीट बाकी एड्रेस बेरिफिकेशन यह पीन अभी में आ तो बहुत ज़रुरी है आपके लिए वीडियो ज़रुरी इसलिए है कि मैने पहले एक वीडियो बनाया था तो उसमें बहुत सारे लोगों े पुछा बाया आप कहा ते और एडसेंस कहा का बनाया है तो इस वीडियो में बताना चाहूँगा वीडियो नहीं लंबा मaking करू आप इंदिया से हो और पाकिस्तान से हो फाहर काउंटे में तो आप आप लाजी में अपने मुल्क का अड्रेस डेंश आप सूदियारब डुबाइ का अड्रेस दो ओगे आरक लिखा होता है एक लख में खलत हो गया बहुत सारे मुश्किल हो रह भागार उसके कभी YouTube से तुड़ा कुछ पैसे कमाया हुओ पैसे बैंक में डालने के लिए आपको AdSense की ज़रूरत है और सोधी के AdSense एड्रेस देखे आपने बना लिया AdSense complete कर लिया मुश्किल नहीं है फिर आपको सोधी आरुप का ही बैंक अकाउंट डालना पड़ेगा और आप तो पूरा जिंदेगी सोधीयार में नहीं रहोगे यह AdSense तो पूरा जिंदेगी का है एक आदमी का एक बार बनेगा तो AdSense चेंज करने में काउंट्री रिजन चेंज करने में अभी बहुत ज्यादा दिक्कत आ रहा है तो आप लाजिमी अगर इंडिया से हो YouTube में काम कर रहे है AdSense नहीं बनाया AdSense एड्रेस बेरिवकेशन डालना है तो आप लाजिमी इंडिया का डालना है इंडिया में आपका पोच जाएगा मंगवा के आप वेरिफिकेशन पीन कर सकते हो तो मैंने पहले भी किया है अभी भी यह मेरा दूसरा है और मेरा दूस्तों का भी यह सौधी का एड्रेस डाला है दू तीन बार रिसेंट करते करते अभी तक पीन नहीं मिला है पिर इंड पीचर में आपको करना है यूटूब में काम तो एड्रेस आप बाहर में हो तो एड्रेस आपने मुल्क डालो सही डालो सही जागा पहुचेगा तो यहां पर मैं आप इडाल के यह कंप्लीट कर देता हूं यहां पर 306257 में डाल देता हूं 30 306275 6275 306275 यह डालने में मुझे डर लग रहा है कि इदर गलत नहीं हो रहा है 306275 हां मैं अभी सब्मीट कर देता हूं क्या होता है देख वाव माशाला आड्रेस बेरिविकेशन कंप्लीट अपर देख सेख तो यह मेरा मुबाइल का नीचे एडरेस लिखा हुआ था मैं नहीं दिखाया इसलिए मुबाइल डाल दिया है तो अब ही मेरा कंप्लीट हो गया मैं फिट से रिफ्रेश कर दूंगा देखता हूं क्या होता है और मैं तोड़ा जल्दी जल्दी वीडियो बना रहा हूं मेरा बहुत सारे कॉल मेंसे जाता इसलिए वीडियो में बताने में कुछ प्रोब्लेम हुआ तो आप समझ लो ठीके टेंक क्यों